नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाँच नई नोटिफिकेशन के बारे में और साथ में जानेंगे कि असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट जो कि 30 नवंबर 2022 है वो आगे फिर से एक्सटेंड हो सकती है या फिर नहीं। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आप नीरज पब्लिकेशन की गाइड खरीद सकते हैं मेरे दिए से हुए लिंक से, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की पहली बड़ी अपडेट के बारे में बात करते हैं और आपके लिए जून 2022 का एग्जाम रिजल्ट की एक बार फिर से नई अपडेट जारी कर दी गई है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 29 नवंबर 2022 तक का स्टेटस यहाँ पर अपडेट कर दिया गया। तो अगर आपने जून 2022 का एग्जाम दिए थे तो आप एक बार फिर से अपना रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। इसके साथ आपके लिए जून 2022 का रीएवोल्यूशन का रिजल्ट आज अपडेट नहीं किया गया। उसके साथ December 2021 का एग्जाम रिजल्ट भी अपडेट नहीं किया गया और December 2021 का रीएवोल्यूशन का रिजल्ट भी आज अपडेट नहीं किया गया है। उसके साथ इस समय ग्रेड कार्ड जो है उसमें भी आपके लिए जो अपडेट आ रही है वो 26 नवंबर 2022 आ रही है। इसका मतलब अभी ग्रेड कार्ड भी अपडेट नहीं किया गया है। जिनका आज रिजल्ट की अपडेट आई है, किसी सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है, उनको 48 आवर्स या फिर तब तक जब तक कि ग्रेड कार्ड आपका नई अपडेट उसमें नहीं आ जाती तब तक का इंतजार करना पड़ेगा उस रिजल्ट का ग्रेड कार्ड में शो होने के लिए। अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। ये वो लास्ट नोटिस है जो कि इग्नू की तरफ से असाइनमेंट सबमिशन के लिए जारी किया गया था, जिसमें बताया गया था कि आप अपने online या फिर offline असाइनमेंट्स को सबमिट कर सकते हैं 30 नवंबर 2022 तक। आप जानते हैं कि कल ही 30 नवंबर 2022 है, यानी कि एक दिन का समय आप बाकी है। अगर आपके असाइनमेंट्स प्रिपेयर हो चुके हैं तो आप उनको कल भी सबमिट कर सकते हैं। पूरे दिन आपके लिए जो स्टडी सेंटर होंगे या फिर आपकी जो ईमेल आईडी या online गूगल फॉर्म के जरिए जो भी प्रोसीजर बताया उसके जरिए आप कल पूरे दिन सबमिट कर पाएंगे, ठीक 30 नवंबर 2022 तक। उसके बाद क्या आगे भी डेट एक्सटेंड होगी? तो मुझे ऐसा लगता है कि 5 से 10 दिन का आपको और मौका दिया जा सकता है, क्योंकि पिछले जो जून 2022 का एग्जाम्स हुए थे तो उसमें भी आपको कुछ दिन का और मौका मिला था। आपकी लास्ट डेट पिछले session में भी ख़त्म हो गई थी और उसके कुछ दिन बाद एग्जाम्स थे, लेकिन आपको उस दिन उस समय भी 10 दिन का समय और दिया गया था। आपके एग्जाम उस समय चल भी रहे थे, लेकिन आपको 10 दिन का समय दिया गया था कि अगर आप अपने जो असाइनमेंट्स किसी तरीके से रह गए हैं तो उनको सबमिट कर सकते हैं। तो हो सकता है कि इस बार भी इसी तरीके से हो और 30 नवंबर के बाद भी आपको 5 से 6 दिन का मौका और मिले। लेकिन अभी भी कल का दिन पूरा है, आपने अगर असाइनमेंट बना लिए हैं तो कल ही सबमिट कर दें। अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। कोलकाता रीजनल सेंटर की तरफ से ये नई योजना, एक नया कैंप लगाया गया है उन स्टूडेंट्स के लिए जिनका असाइनमेंट का रिजल्ट जो है वो अभी तक अपडेट नहीं किया गया है। उनके लिए 30 नवंबर 2022 यानी कि कल 11 बजे से एक कैंप लगाया गया है कोलकाता रीजनल सेंटर के स्टूडेंट्स के लिए, जिनका जून 2020, December 2020, जून 2021, December 2021 और जून 2022 में उन्होंने अपने असाइनमेंट्स को सबमिट किया था, लेकिन उनका असाइनमेंट का रिजल्ट अपडेट अभी तक नहीं किया गया। तो उनका असाइनमेंट का रिजल्ट अपडेट किया जाएगा। अगर आप कोलकाता रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हैं तो कल 30 नवंबर 2022 को 11 बजे से आप इस कैंप में हिस्सा ले सकते हैं। आपको क्या क्या लेकर जाना है, आपको हार्ड कॉपी लेकर जानी होगी अपनी असाइनमेंट्स की, या फिर कॉपी लेकर जानी होगी अपने असाइनमेंट्स की। आपने जो भी असाइनमेंट प्रिपेयर किए थे, प्रिपेयर करके सबमिट किए थे, online किए थे, तो आपके पास हार्ड कॉपी रखी होगी, वो लेकर चले जाइए, या फिर अगर आपने हार्ड कॉपी सबमिट किए थे तो आपके पास फोटो कॉपी होगी, वो लेकर चले जाइए, और आपके जो मार्क्स है वो लगा दिए जाएंगे असाइनमेंट्स के। तो काफ़ी अच्छा मौका है, लेकिन ये कोलकाता रीजनल सेंटर के स्टूडेंट्स के लिए है। कल का मौका आप मिस मत कीजिए। अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं। एमबीए के स्वयं प्रभा का लाइव चैनल आता है, चैनल नंबर 19, उसका जो SCHEDULE है एक बार फिर रिवाइज कर दिया गया है। तो अगर आप इसको देख रहे थे तो इसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं जो कि आप दोबारा से चेक कर सकते हैं कि आपका जो SCHEDULE है अब वो किस टाइम पर और किस क्या क्या उसकी डेट है और क्या उसका टाइमिंग है। ये नया नोटिफिकेशन निकाला गया है जिसको आप देख सकते हैं, स्वयं प्रभा का लाइव चैनल है, तो चैनल नंबर 19 उस पर यह SCHEDULE जो है वो दिया गया है। पूरे December का SCHEDULE भी रिलीज कर दिया गया है। December से लेकर 3 January 2023 तक का SCHEDULE है एमबीए के स्टूडेंट्स के लिए। जो भी एमबीए के स्टूडेंट है वो इसको मिस मत कीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।